सो हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं हूं अर्को और आप देख रहे हो High-Tech Bro. दोस्तों आज का वीडियो में मैं आपको दस हज़ार के अंदर में छः स्मार्टफोन्स बताने वाला हूँ जो कि सबसे ज़्यादा बेस्ट है। अगर हम लोग दस हज़ार के अंदर कोई फ़ोन लेना चाहे तो रियलमी और शाओमी बहुत ज़्यादा लीड ले लेता है। इनका जो फ़ोन है उसका स्पेसिफिकेशंस का सामने में दूसरा कोई ब्रांड आ भी नहीं पाता है। लेकिन दोस्तों ये वाला वीडियो आप लोग को बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा क्योंकि फेयर रिजल्ट निकालने के लिए हम लोग हर एक ब्रांड्स का बेस्ट स्मार्टफोन्स अंडर टेन थाउजेंड लेने वाले हैं। यानी कि सैमसंग का जो बेस्ट है अंडर टेन थाउजेंड वो देखने को मिलेगा। ऐसे Xiaomi, Realme, Oppo, Vivo और Motorola जैसे ब्रांड्स आप लोग को इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा। सो दोस्तों इससे क्या होगा कि आप लोग को जो ब्रांड पसंद है उसका फ़ोन आप लोग ले सकते हो दस हज़ार का अंदर में। सो दोस्तों आगे वीडियो एंजॉय कीजिए। अगर हम लोग का चैनल पर आप लोग नहीं हो तो प्लीज़ हम लोग का चैनल High-Tech Bro को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों सब्सक्रिप्शन बिल्कुल भी फ्री है, कोई भी पैसा नहीं लगता है, बस वो लाल बटन को दबा देना है और नोटिफिकेशन कॉल में सेट कर देना ताकि आप लोग को हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए हम लोग का तरफ से। और वीडियो अगर आगे पसंद आता है तो एक लाइक ज़रूर करके जाना और कमेंट्स में बताना दोस्तों आप लोग को कौन सा फ़ोन सबसे ज़्यादा अच्छा लगा है। तो दोस्तों सबसे पहला ब्रांड जो हम लोग बात करेंगे वो है सैमसंग के बारे में। दोस्तों जितना ही फ़ोन दस हज़ार का अंदर में होता है उन सब का हम लोग एंट्री लेवल स्मार्टफोन्स कहते हैं। लेकिन सैमसंग का अगर देखा जाए आप लोग को बहुत सारे एंट्री लेवल स्मार्टफोन्स यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। लेकिन रिसेंटली ये लोग बजट फ़ोन भी बहुत सारा लाया है, लेकिन एंट्री लेवल फ़ोन उतना अच्छा आप लोग को देखने को नहीं मिलता है सैमसंग का। दोस्तों सैमसंग का जो Samsung Galaxy M zero one है वो आप लोगों को दस हज़ार रुपये के अंदर में मिल जाता है, लेकिन मैं वो रिकमेंड नहीं करूँगा आप लोग को क्योंकि उसमें उतना खास कुछ नहीं है। आप लोग का अगर सैमसंग का ही फ़ोन चाहिए तो आप लोग एक हज़ार ज़्यादा लगा के सैमसंग गैलेक्सी एम इलेवन के लिए जा सकते हो। दोस्तों ये फ़ोन इसी साल में लॉन्च हुआ था। ये फ़ोन आप लोग को टेन ट्रिपल नाइन में देखने को मिलता है, यानी कि ग्यारह हज़ार में आप लोग को देखने को मिल जाएगा ये फ़ोन। और इस प्राइस पॉइंट में आप लोग को three G B plus thirty two G B वाला वेरिएंट आप लोग को देखने को मिल जाएगा। और उसका साथ साथ आप लोग को इसमें सिक्स पॉइंट फोर इंचेस का एल सी डी डिस्प्ले देखने को मिलेगा। डिस्प्ले उतना खास नहीं है दोस्तों। उसके बाद अगर परफॉर्मेंस का बात करते हैं इसमें आप लोगों को दोस्तों स्नैपड्रैगन फोर फिफ्टी का चिपसेट देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा बात है अगर सैमसंग की तरफ से देखा जाए तो। कैमरा का बात करते हैं तो इसमें आप लोगों को ट्रिपल रियर कैमरा देखने को मिल जाता है दोस्तों, यानी कि पीछे में आप लोगों को तीन कैमरा देखने को मिलता है जो कि thirteen plus five plus two mega pixels का। और जो फ्रंट कैमरा है वो आप लोग को एट मेगा पिक्सल का देखने को मिलता है, लेकिन इसमें आप लोग को दोस्तों फ्रंट कैमरा में फ्लैश देखने को नहीं मिलता है। लेकिन दोस्तों इसमें जो सबसे बढ़िया बात है वो है इसमें आप लोग को फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी देखने को मिल जाता है और उसके साथ आप लोगों को फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और इसमें आप लोगों को टाइप सी पोर्ट भी देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों जितना ही फ़ोन के बारे में बताऊँगा वो सबका लिंक आप लोग डिस्क्रिप्शन में आप लोग को लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप लोग खरीद सकते हो। तो हम लोग का अगर लिंक से आप लोग खरीदते हो तो हम लोग का चैनल को थोड़ा सा मदद मिल जाता है। तो अगर आप लोग कोई भी फ़ोन खरीदना चाहते हो तो हम लोग का लिंक से प्लीज़ खरीदिए। दोस्तों उसके बाद जो ब्रांड आता है हम लोग का लिस्ट में वो है शाओमी। और दोस्तों अगर शाओमी का बात करें आप लोग को बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाता है दस हज़ार का अंदर, लेकिन हम लोग का लिस्ट में जो फ़ोन है वो है Redmi 9 Prime दोस्तों, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा रिसेंटली लॉन्च हुआ फ़ोन है और इसका स्पेसिफिकेशंस के सामने में कोई भी और फ़ोन आप लोगों को पसंद में नहीं आएगा।
दोस्तों इस, इसका प्राइस है नाइन ट्रिपल नाइन यानी कि दस हज़ार। दोस्तों दस हज़ार में आप लोग को four G plus sixty four G वाला वेरिएंट देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और इसके साथ साथ आप लोग को six point five three inches का एल सी डिस्प्ले मिल जाता है। और दोस्तों हम लोग का लिस्ट में अगर दस हज़ार का रुपया का अंदर में बात करें तो यही एक फ़ोन है जिसमें आप लोग को एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों आप परफॉर्मेंस का बात करें, इसमें आप लोग को मीडिया टेक हीलियो जी एटी का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। आप लोग इसमें आराम से गेमिंग वगैरह कर सकते हो। और कैमरा का बात करते हैं दोस्तों, इसमें आप लोग क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है पीछे में, जो कि thirteen plus eight plus five plus two mega pixels का। और जो फ्रंट कैमरा है वो आप लोग को एट मेगा पिक्सल का देखने को मिल जाता है। और इसके साथ साथ आप लोग को इसमें पाँच हज़ार बीस एम एच का बड़ा बैटरी भी देखने को मिल जाता है, जो कि आप लोग को मिलता है फास्ट चार्जिंग के सपोर्ट में, अगेन जो कि काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। तो दोस्तों अगर ये फ़ोन आप लोग को खरीदना है तो डिस्क्रिप्शन में आप लोग को लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप लोग खरीद सकते हो। तो दोस्तों उसका बाद जो ब्रांड है हम लोग का लिस्ट में उसका नाम है रियलमी। दोस्तों रियलमी का भी आप लोग को काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा दस हज़ार का अंदर। रियलमी का नार्जो टेन है बहुत ही ज़्यादा हिट था दस हज़ार का अंदर में, लेकिन अभी सी सीरीज से रियलमी की तरफ से बहुत सारा फ़ोन्स आ गया है, रियलमी सी ट्वेल्व और रियलमी सी फिफ्टीन जैसे। और हम लोग का लिस्ट में जो फ़ोन है वो है रियलमी सी फिफ्टीन। दोस्तों दस हज़ार रुपये का अंदर में आप लोग को इसमें three G B plus thirty two G B वाला वेरिएंट देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों। और उसके साथ साथ आप लोग को six point five two inches का I P S L C display देखने को मिल जाएगा। परफॉर्मेंस का बात करते हैं दोस्तों, इसमें बहुत ही ज़्यादा नया मीडिया टेक का Helio G thirty five processor देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। और इसके साथ साथ इसमें आप लोग क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा पीछे में, जो कि thirteen plus eight plus two plus two mega pixels का। और फ्रंट कैमरा का बात करते हैं, इसमें आप लोग को एट मेगा पिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाएगा। दोस्तों इसमें सबसे ज़्यादा जो प्लस पॉइंट है वो है इसका बैटरी। इसमें आप लोग को सिक्स थाउजेंड एम एच का बड़ा सा बैटरी देखने को मिलता है और उसके साथ साथ आप लोग को क्विक चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों इसमें आप लोग टाइप सी का पोर्ट देखने को नहीं मिलता है, इसमें आप लोग को माइक्रो यूएसबी पोर्ट देखने को मिल जाएगा। अगर आप लोग खरीदना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक आप लोग को मिल जाएगा। उसके बाद जो टॉप सेलिंग ब्रांड है इंडिया में वो है वीवो। और वीवो का तरफ से आप लोग को दस हज़ार का अंदर में वीवो वाई इलेवन देखने को मिल जाएगा। दोस्तों इसका जो प्राइस है वो है नौ हज़ार नौ सौ नब्बे, यानी कि दस हज़ार का अंदर में आप लोग को ये फ़ोन देखने को मिलेगा। और इस प्राइस पॉइंट में आप लोग को three G B plus thirty two G B वाला वेरिएंट देखने को मिल जाएगा। और उसके साथ साथ आप लोग को यहाँ पर six point three five inches का I P S L C display देखने को मिलेगा। परफॉर्मेंस का बात करते हैं इसमें आप लोग को स्नैपड्रैगन फोर थर्टी नाइन चिपसेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और उसके साथ साथ आप लोग को डुअल रियर कैमरा मिल जाता है, यानी कि पीछे में आप लोग को दो कैमरा मिलता है, जो कि थर्टीन प्लस टू मेगा पिक्सल्स का, और सामने में आप लोग को एट मेगा पिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है। और दोस्तों फिर से जो प्लस पॉइंट है इस फोन का वो है इसका बैटरी, जो कि फाइव थाउजेंड एम एच का, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। दोस्तों उसके बाद जो टॉप सेलिंग ब्रांड है इंडिया में वो है ओप्पो। ओप्पो का तरफ से दस हज़ार के अंदर में आप लोग को ओप्पो ए फाइव एस देखने को मिल जाएगा। दोस्तों इसका जो three G B plus thirty two G B वाला वेरिएंट है वो आप लोग को दस हज़ार के अंदर में देखने को मिल जाएगा। और उसके साथ साथ इसमें आप लोग को सिक्स पॉइंट टू इंचेस का I P S L C display देखने को मिल जाएगा। और परफॉर्मेंस का बात करते हैं इसमें आप लोग को मीडिया टेक का हीलियो पी थर्टी फाइव का चिपसेट देखने को मिल जाएगा। और कैमरास का बात करते हैं इसमें आप लोग को डुअल रियर कैमरा देखने को मिलेगा, जो कि थर्टीन प्लस टू मेगा पिक्सल्स का, और सामने में आप लोग को एट मेगा पिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों बैटरी का बात करते हैं इसमें आप लोग को four thousand two hundred thirty M H का बैटरी देखने को मिलेगा, जो कि आप लोगों को काफ़ी डिसेंट बैटरी लाइफ दे देगा।
उसका बाद जो स्मार्टफोन ब्रांड है हम लोग का लिस्ट में वो है मोटोरोला, और इसका जो स्मार्टफोन है हम लोग का लिस्ट में उसका नाम है Moto G eight power lite. दोस्तों ये फ़ोन भी इसी साल में लॉन्च हुआ था। ये फ़ोन भी बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। इसका जो four G B plus sixty four G B वाला वेरिएंट है दोस्तों वो आप लोग को दस हज़ार के अंदर में देखने को मिल जाता है। और उसका साथ साथ आप लोग को इसमें सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस का I P S L C D display देखने को मिलेगा। परफॉर्मेंस का बात करते हैं तो इसमें आप लोग को मीडिया टेक का हीलियो पी थर्टी फाइव का चिपसेट देखने को मिलता है। और उसके साथ साथ आप लोग को इसमें ट्रिपल रियर कैमरा देखने को मिलता है जो कि sixteen plus two plus two mega pixels का। और उसके साथ साथ आप लोग को एट मेगा पिक्सल्स का फ्रंट कैमरा देखने को इसमें मिल जाता है। दोस्तों इस फोन में भी आप लोग को फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी देखने को मिलता है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और दोस्तों इस फ़ोन का सबसे ज़्यादा प्लस पॉइंट ये है कि ये मोटोरोला की तरफ से आता है और जो मोटोरोला है दोस्तों उसका यूआई आप लोग को बहुत ही ज़्यादा क्लीन मिलता है, मतलब एकदम क्लोजेस्ट टू स्टॉक एंड्रॉइड जैसा एक्सपीरियंस आप लोग को देखने को इसमें मिल जाएगा। दोस्तों यही छः फ़ोन्स था छः ब्रांड्स का तरफ से। और भी दोस्तों टॉप सेलिंग ब्रांड्स है इंडिया में, जैसे कि एप्पल वन प्लस हो गया, लेकिन इनका फ़ोन आप लोग को दस हज़ार का अंदर में नहीं मिलता है, तो इसीलिए हम लोग का लिस्ट में नहीं है। बाकी जितने भी टॉप सेलिंग ब्रांड्स हैं इंडिया में उन सब का दस हज़ार के अंदर में जो बेस्ट स्मार्टफोन है वो हम लोग आपको बता दिया इस वीडियो के ज़रिए। अभी बात करते हैं दोस्तों इसमें से आप लोग कौन सा फ़ोन लेना है। दोस्तों मेरा अगर पर्सनल चॉइस के बारे में बताए तो, तो मुझे सबसे बढ़िया लगा है Xiaomi का Redmi 9 Prime। दोस्तों क्योंकि इसमें आप लोग को सब कुछ अच्छा मिल जाता है। इसमें आप लोग को जी एटी का प्रोसेसर भी देखने को मिल जाता है, इसमें आप लोग को एच डी प्लस स्क्रीन भी देखने को मिल जाता है, इसमें आप लोग को पाँच हज़ार एम एच का बैटरी भी देखने को मिल जाता है। और सबसे बड़ा बात है दोस्तों इसमें आप लोग को four G B plus sixty four G B वाला वेरिएंट भी दस हज़ार के अंदर में देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों अगर आप लोग को एक ऑलराउंडर फ़ोन लेना है तो आप लोग इस फ़ोन को देख सकते हो। ऐसे अगर आप लोग को Xiaomi पसंद नहीं है तो आप लोग दूसरे ब्रांड्स के लिए भी जा सकते हो। हर एक ब्रांड्स का बेस्ट स्मार्टफोन अंडर टेन थाउजेंड हम लोग बता दिया इस वीडियो में, आप लोग वो भी देख सकते हो। तो दोस्तों अगर हम लोग के चैनल पर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ हम लोग का चैनल सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन को ऑल में सेट कर देना। तो दोस्तों मिलते हैं आप लोग से अगला वीडियो में। Till then bye bye.